Hello friends, welcome to our channel CSE Study. आज का हमारा टॉपिक है विंडोज़ एक्सपी का बेसिक। ये एक थ्योरिकल पोर्शन है। इसके अंदर हम क्या करेंगे, introduction to Window XP. Introduction में क्या आता है यहाँ पर कि there must be a Windows in your house from where you can watch the world around you changes that the night to dawn. अब इस लाइन का मतलब क्या है इंट्रोडक्शन में कि जैसे हमारे हाउस है, हाउस के अंदर क्या होती हैं, विंडोज़ होती हैं। और हाउस में विंडोज़ होती क्यों हैं, ताकि हम हाउस से बाहर कि जो सके कि बाहर क्या हो रहा है। सेम एज इट इज़, अगर हम हाउस में एक रूम में हैं, घर में एक रूम में है, रूम में अगर कोई विंडो है तो वो किस लिए है, ताकि रूम से बाहर क्या हो रहा है हम उसको देख सकें। सेम एज इट इज़ उसने यही लिखा है कि हाउस में विंडोज़ होती हैं। सिमिलरली अगर हमें ये चेक करना है कि कंप्यूटर में क्या वर्किंग हो रही है तो उसके लिए भी क्या होता है, कंप्यूटर विंडोज़ होती है। अब कंप्यूटर विंडोज़ का मतलब ये नहीं है कि फिजिकली विंडो होती है उसको आप ओपन करके देखोगे। ये एक कॉन्सेप्ट है कि हम इसको रिलेट कर रहे हैं हाउस की विंडोज़ से। विंडोज़ हमारे पास एक operating system होता है जो इंटरेक्ट करने में हमें हेल्प करता है कंप्यूटर के साथ। Similarly the computer Windows provide with the facility of peeping into the world, computer worlds and happening. इसका मतलब क्या है, वो कह रहा है कि सिमिलरली बिल्कुल एज इट इज, जैसे कि हाउस में विंडोज़ होती हैं, कंप्यूटर में भी क्या होती हैं, विंडोज़ होती हैं, जो हमें क्या करती हैं, प्रोवाइड करती हैं फैसिलिटी किस चीज़ की, peeping into the computer world, ताकि कंप्यूटर वर्ल्ड में क्या चल रहा है इसको हम क्या कर सके, पीप कर सके। पीपिंग का मतलब होता है झांकना। झांकना मीन्स इसका मतलब क्या लगा सकते हो आप कि देखना कि कंप्यूटर वर्ल्ड में क्या वर्किंग हो रही है। इसकी फैसिलिटी हमें कौन प्रोवाइड करता है, फैसिलिटी प्रोवाइड करता है computer window operating system. Such as the writing letters, कैसे कैसे काम को हम चेक कर सकते हैं, जैसे कि लेटर को राइट करना हो हमें, ड्राइंग ऑब्जेक्ट, किसी भी ऑब्जेक्ट को ड्रॉ करना हो, गेम्स को प्ले करना हो, वॉच करना हो, मूवीज़ को या इंटरनेट को। अब देखो कौन से कौन से काम हम कंप्यूटर में कर सकते हैं। और ये तो नॉर्मल वर्क्स है कि हम लेटर लिख सकते हैं, कुछ ऑब्जेक्ट को ड्राइंग कर सकते हैं, मतलब पेंटिंग करना, ड्राइंग करना, गेम्स खेलना, मूवीज़ को वॉच करना, म्यूजिक सुनना, इंटरनेट को एक्सेस करना, इंटरनेट पे भी अलग अलग टाइप्स की आप गेम खेल सकते हो। तो इससे आपको क्या कॉन्सेप्ट पता लगा, इसको हम दोबारा एक बार ब्रीफ में पढ़ लेते हैं कि क्या होता है। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास क्या होता है, हमारा घर होता है, घर में क्या होती है हमारे पास, विंडोज़। ठीक, विंडोज़ में क्या करती है, विंडोज़ हमें क्या फैसिलिटी प्रोवाइड करती है ताकि हम देख सकें, वॉच कर सकें कि आउटसाइड द हाउस क्या वर्किंग हो रही है, बाहर क्या काम हो रहा है। Same as it is computer के पास भी क्या होती है, विंडोज़ होती है। अब विंडोज़ मतलब फिजिकल विंडोज़ नहीं, विंडोज़ का कंसेप्ट, इसके अंदर विंडोज़ क्या होती है, operating system होता है विंडोज़ का, operating system ऑफ विंडोज़। इसका भी सिमिलर फीचर होता है कि वो हमें क्या करता है, प्रोवाइड करता है facility to peeping outside the computer world. The Windows XP is most powerful. Windows XP क्या है, बहुत ज़्यादा पावरफुल है। इस टाइम तो विंडोज़ एक्सपी बहुत कम यूज़ होता है, लेकिन जिस टाइम पे विंडोज़ एक्सपी रिलीज हुआ था उस टाइम पे क्या था, वो बहुत पावरफुल टूल था, पावरफुल operating system था।
And world wide using operating system. अभी वर्ल्ड वाइड operating system क्यों है? क्योंकि विंडोज़ की तरफ से सबसे पहला जो operating system रिलीज किया गया था वो क्या था हमारे पास? विंडोज़ एक्सपी। अब ऑब्वियस है कि कोई नई चीज़ आती है तो वो जल्दी क्या हो जाती है, फेमस हो जाती है कि जिसका कॉन्सेप्ट यूजर्स को पता ही ना हो कि इसका कॉन्सेप्ट क्या है। तो इसलिए क्या हुआ, वर्ल्ड वाइड हुआ operating system. The Windows operating system is actually a program. अब विंडोज़ का operating system हम बोल तो रहे हैं कि विंडोज़ का operating system होता है, वो हमें इंटरेक्ट करवाता है कंप्यूटर के साथ, लेकिन एक्चुअल में क्या होता है operating system? एक्चुअल में operating system क्या होता है, एक प्रोग्राम होता है जिसको कौन राइट करता है, जिसने operating system बनाया हो, ऐसा प्रोग्रामर इसको राइट करेगा, किसको, operating system के प्रोग्राम को। That act as a interface between the user and the computer hardware. अब इसका काम क्या होता है, जो प्रोग्राम लिखता है उसका लॉजिक क्या होता है पीछे, उसका लॉजिक होता है, उसका काम क्या होता है, इंटरफेस करना। ये मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसका कि इंटरफेस करवाना between the user and the computer hardware. Operating system का सबसे मेन पर्पस, सबसे मेन वर्क क्या होता है कि वो हमें इंटरेक्ट करवाए, इंटरफेस करवाए यूजर को hardware के साथ, कंप्यूटर hardware के साथ। अब देखो कंप्यूटर क्या होता है, कंप्यूटर तो सिर्फ बाइनरी लैंग्वेज जानता है, उसको सिर्फ जीरो वन जीरो वन का पता है, और यूजर को क्या पता है, अपनी नॉर्मल लैंग्वेज का पता है। अब कंप्यूटर यूजर के साथ उसकी नॉर्मल लैंग्वेज में तो बात नहीं कर सकता, और ना ही user zero one zero one करके कंप्यूटर से बात कर सकता। अब दोनों को आपस में इंटरफेस करना है, कम्युनिकेशन करनी है, तो इस कम्युनिकेशन का काम कौन करवा रहा है यहाँ पर, operating system. और दूसरा इसका काम क्या होता है, कंट्रोल करना एग्जीक्यूशन को of all kinds of the program. अब कंप्यूटर में इसके अलावा जो भी काम चल रहा है, हम एम एस ऑफिस चला रहे हैं, पेंटिंग कर रहे हैं, जो भी काम कर रहे हैं, डेटा को फैच कर रहे हैं, डेटा को एंटर करवा रहे हैं, कुछ भी हो सकता है वो वर्क, उन सब काम को क्या करना, कंट्रोल करना उनके एग्जीक्यूशन को। Windows XP offer 32 bit processing operating system. अब विंडोज एक्सपी हमें क्या देता है, 32 बिट का प्रोसेसिंग operating system देता है। Operating system का इसका जो साइज है, बिट क्या है, 32 बिट operating system है, 32 बिट प्रोसेसिंग, मतलब इतनी बिट पर ये क्या करता है, वन टाइम में प्रोसेस करता है। ये इसका क्या होता है, एक टाइप होता है that is optimal for working with the internet, जो कि ऑप्टिमल है। ऑप्टिमल, ऑप्टिमल का मतलब यहाँ पर क्या है, इनफ है कि वो इंटरनेट के साथ क्या कर सके, वर्किंग कर सके, वर्किंग विद द इंटरनेट। अब 32 बिट प्रोसेसिंग का मतलब क्या है यहाँ पर, 32 bit processing means the operating system can handle the communication rapidly, कि operating system हमारा क्या कर सके, रैपिडली वर्क कर सके, रैपिडली मतलब ईजिली और जल्दी से हैंडल कर सके कम्युनिकेशन को between the user and the hardware. अब नेक्स्ट टॉपिक है हमारे पास, what is an operating system, कि operating system क्या होता है।
An operating system is an integrated set of specialised program. इसका मतलब क्या है कि operating system क्या होता है, एक इंटीग्रेटेड। इंटीग्रेटेड का मतलब होता है कि बहुत सारे कंपोनेंट्स हैं, अलग-अलग छोटे-छोटे कंपोनेंट्स हैं, उनको हमने इंटीग्रेट कर दिया, मतलब जोड़ दिया आपस में। Set of specialised program, set है स्पेशलाइज्ड प्रोग्राम का। स्पेशलाइज्ड मतलब जितने भी प्रोग्राम्स उसके अंदर लिखे हुए हैं, छोटे-छोटे प्रोग्राम्स लिखे हुए हैं, उन सब का अपना एक पर्टिकुलर टास्क है, स्पेशल टास्क है। जब हम उनको सेट कर रहे हैं, इंटीग्रेट कर रहे हैं, इकट्ठा कर रहे हैं, तब वो किस पर्पस के लिए काम करेंगे, एक स्पेशलाइज्ड प्रोग्राम है जो स्पेशल पर्पस के लिए काम करेगा। That are used to manage overall the resources of and operation of the computer. अब इसका काम क्या होता है, मैनेज करना, use to manage overall the resources, मतलब जितने भी हमारे पास रिसोर्सेज होंगे या जो भी हम ऑपरेशंस परफॉर्म करेंगे कंप्यूटर पे, उनको हम क्या कर सकते हैं, मैनेज करेंगे एक साथ। अब नॉर्मल से आप इसको समझो बात को कि जैसे हम कुछ भी टास्क परफॉर्म करवाना होता है हमें लैंग्वेजेस में, जैसे सी होता है या सी प्लस प्लस लैंग्वेजेस है हमारे पास प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, उसके अंदर हम क्या करते हैं, एक स्पेशल टास्क को परफॉर्म करने के लिए एक छोटा सा प्रोग्राम लिखते हैं। जैसे हमने एडिशन परफॉर्म करना है तो एडिशन के लिए हम क्या करेंगे, एक प्रोग्राम लिखेंगे जो एडिशन परफॉर्म करके हमें देगा। अब एडिशन परफॉर्म करना है, सब्सट्रैक्शन लाइक कैलकुलेटर का काम चाहिए हमें कि एक ही हम प्रोग्राम बनाएं, उसी प्रोग्राम में हमें क्या चाहिए, प्लस का भी प्रोग्राम चाहिए, मल्टीप्लाई का भी चाहिए, डिवाइड का, मॉड्यूलस का, माइनस का, जितने भी प्रोग्राम है हम उन सबको क्या कर देंगे, इंटीग्रेट कर देंगे, जिससे वो एक साथ मिलकर क्या करेंगे, एक स्पेशल पर्पज के लिए काम करेंगे। वो स्पेशल पर्पज क्या होगा हमारे पास। अब एग्जाम्पल के लिए हम क्या देख सकते हैं, हम ले सकते हैं कैलकुलेटर का एग्जाम्पल। अब कैलकुलेटर हमारे पास क्या क्या टास्क ऐसे हैं जो परफॉर्म करता है, प्लस करेगा, माइनस, मल्टीप्लाई, डिवाइड, मॉड्यूलस, ये सारे टास्क कौन परफॉर्म करता है हमारे पास, कैलकुलेटर। अब लेट्स सपोज कर लो आप कि अगर हमने एडिशन का टास्क परफॉर्म करवाना है, उसके लिए भी क्या होगा हमारे पास, इंडिविजुअल प्रोग्राम होगा, उसका एक स्पेसिफिक पर्पस होगा। स्पेसिफिक पर्पस का यहाँ पर एडिशन परफॉर्म करवाना। एडिशन एक अलग टास्क है, सब्सट्रैक्शन एक अलग टास्क है, डिवाइड अलग है, मल्टीप्लाई एंड मॉड्यूलस अपने अलग अलग टास्क हैं। सबके पास अपने अपने टास्क हैं, स्पेशल टास्क हैं। लेकिन अगर मुझे कैलकुलेटर से ये सब टास्क परफॉर्म करने हैं तो मैं क्या करूँ, इनको इंटीग्रेट करना पड़ेगा हमें। एडिशन से मैंने एडिशन का टास्क लिया, मल्टीप्लिकेशन का जितना भी प्रोग्राम था वो लिया, फिर हमने क्या किया, मॉड्यूलस का लिया, same as it is divide और सब्सट्रैक्शन के भी जितने भी प्रोग्राम थे उनको कलेक्ट करके क्या बनाया मैंने, कैलकुलेटर। और इस प्रोसेस को हम क्या कहेंगे, जब हम कलेक्ट कर रहे हैं दूसरे इंडिविजुअल प्रोग्राम से, मल्टीप्लाई से अलग लिया हमने, सब्सट्रैक्शन का प्रोग्राम अलग लिया, तो मैंने इन सबको क्या कर दिया, इंटीग्रेट कर दिया। इंटीग्रेट करने के बाद भी क्या करेंगे, एक स्पेशल पर्पस के लिए काम करेंगे जो कि है calculator. Plus minus multiply divide and modules, ये टास्क ये तब भी परफॉर्म करेंगे, लेकिन परफॉर्म कैसे करेंगे, एक साथ होके, इंटीग्रेट होके। It is specialized software that control and monitors the execution of all the program that resides in the computer. इसका मतलब क्या है कि एक स्पेशलाइज्ड software बन जाता है एक किस्म से। अब एज ए software ही तो काम करता है हमारे पास कैलकुलेटर, क्योंकि हमने क्या करा, अलग-अलग प्रोग्राम से उसको इंटीग्रेट कर दिया एक जगह पर।
तो वो क्या बन गया, एक स्पेशलाइज software बन गया, स्पेशलाइज प्रोग्राम बन गया, जिससे वो क्या करेगा, स्पेशल पर्पस के लिए काम करेगा और कंट्रोल करेगा एंड मॉनिटर करेगा एग्जीक्यूशंस को, जितने भी हमारे पास प्रोग्राम होंगे कंप्यूटर में। कंप्यूटर में जितने भी प्रोग्राम्स चलेंगे उनको वो क्या करेगा, मॉनिटर करेगा, चेक करेगा कि कौन सा प्रोग्राम कैसे कैसे काम कर रहा है और उनको कंट्रोल करेगा कि कब किससे एग्जीक्यूशन होना चाहिए, including applications program and the other system software. It is a interface between the user and the computer. ये यहाँ पर मेन लाइन है कि operating system मेनली होता क्या है, मेन पर्पस क्या होता है इसका, एज अ इंटरफेस काम करता है ये between the user and the computer. अब हम इसके एक डायग्राम देखते हैं ताकि आपको और अच्छे से क्लियर हो जाए कि कैसे इंटरफेस हो रहा है। हमारे पास डायग्राम operating system का कि कैसे user और hardware इंटरेक्ट कर रहे हैं आपस में। देखो सबसे अंदर वाली जो हमारे पास लेयर है उस लेयर में क्या है, कंप्यूटर hardware है, मतलब यहाँ पर कौन एग्जिस्ट करता है, कंप्यूटर। नेक्स्ट लेयर हमारे पास कौन सी आती है कंप्यूटर के बाद, operating system. Then next layer कौन सी है यहाँ पर कि कोई भी एप्लीकेशन software है या फिर अदर system software हो सकता है। देन user है। अब user क्या करेगा, किसी system software की हेल्प से कंप्यूटर के साथ इंटरेक्ट करेगा। उन दोनों को इंटरेक्ट करवाने का काम किसका होगा यहाँ पर, operating system का। एग्जाम्पल के लिए आप क्या ले सकते हो कि मुझे एम एस ऑफिस रन करना है कंप्यूटर पे, तो उसको हम कैसे करेंगे, user है, user को एम एस ऑफिस चलाना है। एम एस ऑफिस क्या है, यहाँ पर एक एप्लीकेशन software है। उस एप्लीकेशन software को भी क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले इंटरेक्ट करना पड़ेगा user इंटरफेस के साथ, जो कि क्या है, operating system. Operating system अगर इसे अलाउ करेगा software को, तभी वो क्या कर सकेगा, इंटरफेस करेगा या इंटरेक्ट कर सकेगा कंप्यूटर hardware के साथ। तो ये हमारा लॉजिक है कि कैसे operating system क्या है, इंटरेक्ट करता है, इंटरफेस काम करता है एज अ user और hardware के बीच में। आपको पर्टिकुलर डेफिनेशन देखनी है कि operating system में अगर लिखा आ जाए कि what is an operating system, तो उसकी डेफिनेशन आप क्या लिखोगे कि an operating system is a program that act as a interface between the user and the computer hardware and control and manage the overall resources of the computer system. ये सेम मीनिंग है जो अब तक हमने पढ़ा है कि operating system क्या होता है, एक प्रोग्राम होता है या एज अ इंटरफेस काम करता है user और कंप्यूटर hardware के बीच में, और कंट्रोल एंड मैनेज करने का काम भी किसका होता है, कंप्यूटर सिस्टम का। और computer system has many resources. Computer system में क्या होता है, बहुत सारे रिसोर्सेज होते हैं, मतलब hardware एंड software होते हैं, that may be required to solve a problem. उनको क्या पड़ती है, ज़रूरत पड़ती है, रिक्वायर पड़ती है कि वो प्रॉब्लम को सोल्व करें। According to the definition, the two primary objects and a goal of the operating systems are. मतलब जब हमने ऊपर डेफिनेशन पढ़ी है नोट में, उसके अंदर उसके अकॉर्डिंग हम देखें कि डेफिनेशन के अकॉर्डिंग हम देखें तो हमारे गोल क्या है operating system के। दो गोल हैं हमारे पास कि एक तो कन्वीनियंट इफिशिएंट मैनर में डेटा प्रोवाइड करना और मैनेज करना रिसोर्सेज को। अब इसके पॉइंट पढ़ते हैं। फर्स्ट पॉइंट है हमारे पास making a computer system convenient to use and efficient manner, कि एक ऐसा operating system, कंप्यूटर सिस्टम बनाएं जो कन्वीनियंट टू यूज हो, मतलब इजी टू यूज हो और इफिशिएंट मैनर में हम उसको यूज कर सकें।
The operating system hides the detail of the hardware resources from the user. अब operating system क्या करता है, हाइड कर देता है डिटेल्स को hardware रिसोर्सेज की। hardware रिसोर्सेज मतलब जैसे, अ, कीबोर्ड हो गया, कीबोर्ड है हमारे पास, सीपीयू है और, अ, माउस है। जैसे ये operating system के साथ जो hardware रिसोर्सेज कनेक्ट हैं उनको वो क्या करता है, उनकी डिटेल को हाइड कर देता है। वो सिर्फ कंप्यूटर को पता होता है कि कौन से मॉडल का उसके साथ सीपीयू अटैच है, कौन सा मॉडल का उसके पास माउस है, कौन सा उसके साथ कीबोर्ड अटैच है। उसको user से कोई लेना देना नहीं है कि user कैसे उसको इंटरेक्ट करेगा। वो सब मैनेज करने का काम किसका हो जाता है यहाँ पर, operating system का, कि वो डिटेल्स को हाइड कर कर रखे hardware रिसोर्सेज की to the user. User, user को उससे कोई लेना देना नहीं है, user को सिर्फ क्या करना है, इंटरेक्ट करना है कंप्यूटर hardware के साथ बाय यूजिंग द एप्लीकेशंस, कोई भी एप्लीकेशंस के थ्रू उसको इंटरेक्ट कर सकता है। And provide the user with the convenient interface using the computer system. और इसके थ्रू वो क्या करेगा, एक कन्वीनियंट कंप्यूटर सिस्टम के साथ वो इंटरफेस देगा। कन्वीनियंट इंटरफेस का मतलब होता है जो इजी टू यूज हो, कन्वीनियंट हो यूज करने में। It is act as a intermediately between the hardware and it users, making to easier to users to access and use other resources. इससे वो क्या करेगा, इंटरमीडिएटर का काम करेगा hardware और user के बीच में, और जिससे वो क्या करेंगे, इजिली इंटरेक्ट कर पाएँगे। अब जैसे कि हमने ऊपर वाले जो हमने फिगर चेक करी है उसके अंदर भी सेम चीज़ था कि, अ, operating system क्या कर रहा है, एज अ इंटरफेस काम कर रहा है। The hardware resources are surrounding by the operating system layer which is turn surrounding by the layer operating system software. जैसे हमने अभी ऊपर पढ़ा, फिगर में देखा कि सबसे पहले हमारे पास क्या था, कंप्यूटर hardware था। कंप्यूटर hardware के बाद क्या था, operating system. Firstly computer hardware था, नेक्स्ट operating system था, operating system की लेयर थी। फिर क्या था, एप्लीकेशन या अदर system software थे। अब अदर system software में क्या क्या आ सकता है हमारे पास, असेंबलर्स हो सकते हैं, कंपाइलर और इंटरप्रेटर किसके अंदर आएँगे, अदर system software में। और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में क्या क्या आ सकता है, वही word processors and spreadsheets, Excel हो गया, एम एस ऑफिस हो गया, ये सब आते हैं एप्लीकेशन software में। लास्ट में लेयर किसकी होती है यहाँ पर, फाइनल लेयर, फाइनली लेयर कौन सी होती है यहाँ पर, user की। View the computer system is term of the user interface providing by the operating system. अब इनके बीच में इंटरफेस कौन प्रोवाइड कर रहा है यहाँ पर, operating system प्रोवाइड कर रहा है। The efficient operation of the computer system is particularly important, large and share multi users. These systems are expensive. जब हम मल्टी user का कंसेप्ट यूज करते हैं कि एक टाइम पर एक ही सिस्टम को मल्टी यूजर्स यूज कर रहे हैं, तब ये क्या हो जाता है, बहुत ज़्यादा सिस्टम एक्सपेंसिव हो जाता है। So it is desirable to make the efficient as possible. तो हम क्या करते हैं, ऐसा सिस्टम को या ऐसे operating system को डिजाइन करने की ट्राई करते हैं जो बहुत ज़्यादा इफिशिएंट हो, जितना पॉसिबल हो सके उतना ज़्यादा हम इसको इफिशिएंट कर सकें। नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास, managing the resources of the computer system. Computer system के जो भी रिसोर्सेज हैं, hardware रिसोर्सेज या software रिसोर्सेज, उनको मैनेज करने का काम भी किसका होता है, operating system का। This objective involves performing such as task as the keeping track of to who is using which, Resources, granting to the resource request, accounting for the resource, meditating and conflicting request, different programs and the user. मतलब जितने भी हमारे पास प्रोग्राम्स होंगे या मल्टी यूजर्स होंगे उनको मैनेज करेगा कौन? Operating system. The efficient and fair sharing of the resources among the user and the program is the key goal of the operating system. कि शेयर करना रिसोर्सेज को among the user and the program. Program और यूजर के बीच में प्रोग्राम्स को शेयर करने का काम किसका होता है? की गोल होता है, यानी मेन गोल होता है operating system का। तो ये था हमारा टॉपिक। अगर इस टॉपिक में आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में। Thanks for watching my video.
Videos को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना, कमेंट करना ना भूलें।